Hello friends, well hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज के इस क्लास में हम देखेंगे जो de Broglie hypothesis wave nature of particles जो हमने स्टडी करे हैं पार्ट वन में, उसी के आगे का पोर्शन हम कंटिन्यू करते हैं। तो फ्रेंड्स, पार्ट वन में हमने देखा कि लाइट की जो डुअल नेचर होती है, that means light waves, कभी जो लाइट है वह कभी वेव नेचर और पार्टिकल नेचर बिहेव करती है। तो इसके आधार पर लुइस de Broglie जो फ्रेंच फिजिसिस्ट है, उन्होंने ये कहा कि matter has also a dual characteristics just like radiations, और मैटर्स जो मटेरियलिस्टिक particles है उससे एसोसिएटेड जो वेव है उसकी wavelength को उन्होंने दिया lambda is equal to h by p C. इसको हमने प्रूव करके भी देखा कि it is equal to it is equal to h by p, और इस फार्मूला जो lambda is equal to h by p है उसके आधार पर हमने ये कुछ कंक्लूजन निकाले थे। और इसके बाद फ्रेंड्स आइए हम कुछ स्पेशल केसेस लेकर देखते हैं, और उस स्पेशल केसेस में जो de Broglie wavelength की वैल्यू क्या होगी वो हम प्राप्त करते हैं। तो फ्रेंड्स आइए let's take some special cases. यदि हम फोटॉन के जगह में कोई मटेरियल पार्टिकल लें और सपोज उसकी मास हो m, मास हो m और वो वेलोसिटी v से यदि मूव कर रहा हो, तो उस केस में जो पार्टिकल की momentum होगी, particle momentum p will be given by m v. तो इस केस में जो उस मटेरियल पार्टिकल है उसे associated wavelength will be given by lambda is equal to h by m v. तो फ्रेंड्स, तो ये हमारा फर्स्ट स्पेशल केस है। आइए हम सेकंड नंबर की केसेस देखते हैं। यदि हमारे जो पार्टिकल है जिसकी मास m है, उसकी यदि काइनेटिक एनर्जी सपोज k हो, जो पार्टिकल है जिसकी मास है m, यदि उसकी काइनेटिक एनर्जी k हो, then k will be equal to one by two m v square. अब इस इक्वेशन को हम थोड़ा मॉडिफाई करें, अर्थात इसके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में यदि m का मल्टीप्लाई करें तो उस कंडीशन में ये क्या हो जाएगा, m v का होल स्क्वायर अपान m। अब फ्रेंड्स हम देख पा रहे हैं कि जो m v है, this is the momentum of the particle. तो यहाँ हम mv के जगह में क्या पुट कर लेंगे, यहाँ mv के जगह में हो जाएगा p और इसका स्क्वायर हो जाएगा, तो p square by two m. अब इस इक्वेशन से p की p square by two m से है, हम p की वैल्यू यदि निकालें तो p is equal to क्या हो जाएगा, रूट टू एम के।
तो ये जो हमारा फार्मूला पहले है lambda is equal to h by p, तो इस फार्मूले के अनुसार de Broglie wavelength will be given by lambda is equal to since h by p होती है और ये p की वैल्यू यदि हम पुट करें तो lambda is equal to h by root two m k. तो this is the another case. यदि हमें पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी मालूम हो तो उस कंडीशन में उस पार्टिकल से एसोसिएटेड जो de Broglie wavelength होगी उसकी de Broglie wavelength की value h by root two m k होगी। तो आइए हम नेक्स्ट केस लें और नेक्स्ट केस में हम देखते हैं कि आ, क्या होती है। फ्रेंड्स, यदि हमारे पास जो पार्टिकल है और तो according to kinetic theory of gases, तो average kinetic energy of the particle, इसको हम लिख लें, according to kinetic theory of gases the average kinetic energy of the material particle is given by K है और ये इक्वल होगी one by two m v square और काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस के अनुसार this value is given by three by two k T, where K is what, where K is जो स्मॉल के है, ये जो हमने यहाँ पर पुट किया है ये वाला के, ये इसकी वैल्यू किसके इक्वल होगा, this will be equal to one point one point three eight into ten to the power of minus twenty three joule per kelvin. और इसे हम क्या बोलते हैं, this is called Boltzmann constant, Boltzmann's constant. तो फ्रेंड्स, यदि हम जो पिछला फार्मूला हमने ये देखा है, ये वाला फार्मूला, इसमें काइनेटिक एनर्जी के जगह में के के जगह में यदि हम ये वैल्यू पुट कर दें kinetic three by two K T, तो इन दिस कंडीशन जो wavelength है, अर्थात जो मटेरियल पार्टिकल से एसोसिएटेड वेव की wavelength, that is given by h by root three m K T. तो यदि हमारे पास यदि बोल्ट्जमैन कांस्टेंट और यदि टेम्परेचर की वैल्यू दी हुई है, टी इज़ द टेम्परेचर, जिसे हम एब्सोल्यूट टेम्परेचर कहते हैं, पार्टिकल की एब्सोल्यूट टेम्परेचर है, तो इस कंडीशन में lambda is equal to H by root three M K T होगी। नेक्स्ट हम केस देखें, नेक्स्ट केस में हम देखते हैं कि यदि हमारे पास सपोज कोई charge particle for example electron हो और उसको पोटेंशियल डिफरेंस वी से हम एसेलरेट करते हैं, तो in in this condition kinetic energy of the electron is given by E V. जो वी क्या है यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस है and E is the charge in this particle. तो यहाँ पर यदि देखा जाए तो उसकी काइनेटिक एनर्जी की फार्मूला होगा एम वी स्क्वायर एसेलरेट कर रहे हैं तो, तो हम यहाँ पर एम यदि स्मॉल एम वी की वैल्यू निकालें तो हम स्मॉल एम जो वी है उसकी वैल्यू यदि निकालें तो उस कंडीशन में इसकी वैल्यू आ जाएगी root two M E into V. यहाँ पर हम देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, ये जो वी है this is potential difference and this is the velocity. तो in this case lambda will be equal to that H by M V, और इसको हम पुट करेंगे ये वैल्यू तो ये इक्वल होगी H by root two M E into V. अब यहाँ पे यदि हम यदि इलेक्ट्रॉन पर इलेक्ट्रॉन हम लें और इलेक्ट्रॉन की मास, इलेक्ट्रॉन की चार्ज और एच की वैल्यू हम पुट कर दें इस प्रकार, अर्थात एच की वैल्यू होती है six point six three into ten to the power of minus thirty four और जो इलेक्ट्रॉन की मास है उसकी वैल्यू होती है यहाँ टू और इलेक्ट्रॉन की mass one nine point one nine point one into ten to the power of minus thirty one kilogram और इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज है one point six into ten to the power of minus nineteen coulomb होती है और इनटू भी, ये भी क्या है जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसकी वैल्यू है। अब इसको यदि सॉल्व करें तो सॉल्व करें तो फ्रेंड्स हमें मिलता है lambda is equal to twelve point two seven upon square root of potential difference जो भी है उसकी value into angstrom, that means unit angstrom में होगी। अर्थात इस केस में जो wavelength की वैल्यू है twelve point two seven upon square root of V angstrom होती है। तो फ्रेंड्स ये कुछ स्पेशल केसेस हैं जिसमें हमने ये देखा कि जो पार्टिकल से एसोसिएटेड जो वेव है उसकी wavelength की वैल्यू क्या होगी। ओके फ्रेंड्स, आज के सेशन में बस इतना ही। आज के सेशन में हम जो de Broglie waves है उसके wavelength के लिए कुछ स्पेशल केसेस देखे हैं। यदि आपको किसी पॉइंट से रिलेटेड कोई डाउट हो तो please ask through comment box, and, uh, if you have not subscribed till now then please subscribe and press bell icon to get the notification of every new video. And friends, please like करें और शेयर करना ना भूलें। और thanks for watching my video.